गुट मॉर्निंग इस्टुडेंट्स आजके इस लेक्चर आज से हम नया विश्य जो टॉपिक है वो शुरू करने जा रहे हैं द्रव अवस्था इससे पहले हम गैशियस स्टेट कंप्लीट कर चुके हैं यह द्रव अवस्था का पहला लेक्चर है जिसमें हमारा विश्य है Structural Difference between Solid, Liquid and Gaseous State, ठोस, द्रव तथा गैसी अवस्था में रचनात्मक भिन्यता वैसे इस टॉपिक को आप 9th क्लास से पढ़ते हा रहे हैं इसे आप हम थोड़ा सा डिटेल में देखेंगे कि एक द्रव, गैस और लिक्विट, सॉलिट में क्या रचनात्मक भिन्यता पाई जाती है, जैसा कि आप जानते हैं, गैसी अवस्था में अनुओं की बीच की दूरी बहुत अधिक होती है, जबकि ठोस अवस्था में अनुओं की बीच की दूरी बहुत कम पाई जाती है, द्रवों में अनुओं के मद्धे दूरी गैसों की अपेक्षा बहुत कम, लेकिन ठोसों की अपेक्षा अधेक होती है क्यूंकि ठोसों में अभियवी कण एक निश्चित एक नियमित व्यवस्था में व्यवस्थित होते हैं उनकी एक निश्चित ज्यामिती होती है जबकि गैसों में अभियवी कणों में कोई स्प्राय के व्यवस्था नहीं पाई जाती द् प्रकार ठोस द्राव और गैसों में कुछ रचनात्मक भिन्यताएं पाई जाती हैं जिसमें सबसे पहले हम टॉब्मा जो भिन्यता है वो अंतराणविक बल तता अंतराणविक दूरी की है गैसो के अनों के मद्य वान्डरवल अकर्शन बल होते हैं जो की दूरवल बल की श्रणी में आते हैं अतराणविक दूरी की की दूरियां अधिक होती है गैसों के मद्दे किसि भी प्रकाल के आईनिक बंद नहीं होते हैं। क्याइनिक बन्द प्रबल होते हैं अंत् होती है ये वह इतनी प्रबल भी नहीं होते की द्रब की अणू को द्रड़ता से बांदे रखें ठोस के कणों के मद्दे प्रबल आकर्शन बल या आइनिक आकर्शन बल पाई जाते हैं परिनाम स्वरूप जो ठोसों में अभियावी कण हैं प्रतेक प्रकार की गति के लिए सुतंत्र नहीं होते हैं गैस के अणूओं के मद्दे खाली स्थान अधिक होते हैं द्रब के अणूओं के मद्दे रिक्त स्थान ठोस की अपेक्षा में अधिक परंतु गैसों के अपेक्षा कम होते हैं और ठोसों में खाली स्थान नहीं के बराबर होते हैं गैस के अणू इस्थानांत्रन, कंपन और गुर्णन तीनों प्रकार्गी गती करने के लिए स्वतंत्रों होते हैं जबकि द्रवों के अणू कंपन गती और गुर्णन गती कर सकते हैं तथा जो ठोस अवयवी कण है वो प्रतेक प्रकार की गती के लिए स्वतंत्र नहीं होते हैं क्योंकि उनमें प्रवल बंद पाये जाते हैं तो अवयवी कण अमनी मूल इस्थिति के संदर्व में केवल कंपन गती कर सकते हैं क्योंकि वो एक दूसरे से ज़्यादा दूरी पर नहीं जा सकते तो उनमें घुर्णन पॉसिवल नहीं होता है किवल कमपन होता है अपने ही स्थान पर उनमें उर्जा परिवर्तन या स्थिती परिवर्तन होता है अगला बिंदू है जो कि गैस ठोस और द्राव के लिए भिन भिन होता है आकार और आयतर हम जानते हैं कि गैस में अनमों के मत्य खाली स्थान अधिक होने के कारण अनमों में सभी प्रकार की गतियां संभव हैं अथाद गैस के अनमों लगातार विचरन करते रहते हैं कि गैस का कोई निश्चित आकार और आयतर नहीं होता है ठोस में अभी अभी कण क्योंगी एक निश्चित ज्यामिती में व्यवस्ते होते हैं इसलिए कणों की एक निश्चित व्यवस्ता होती है इसलिए ठोसों का एक निश्चित आकार और निश्चित आयतर होता है लेकि अणू एक दूसरे से अलग नहीं हो पाते और एक निश्चित आयतन में बंदे रहते हैं इसलिए हम कहा सकते हैं कि द्रवों का निश्चित आकार तो नहीं होता परन्तों उनका एक निश्चित आयतन होता है संपीडियता संपीडियता क्या होती है कि किसी भी जो संपीडियता है वो उसको दबाओ अगर हम लगाते हैं किसी भी द्रव गैस के उपर तो उसमें जो गैसों में तो संपीडियता पाई जाती है क्योंकि जो अनु है वो दबाओ मैसूस करते हैं और उनके बीच की जो दूरी है संपीडियता के कारण या कंप्रेशन के कारण कम हो जाती है द्रव और ठोस में जो संपीडेता है वो नगन्य होती है ना के बराबर होती है संपीडेता को संपीडेता गुणांग के रूप में हम व्यक्त करते हैं एक निश्चित ताप पर जब दाब में व्रिधी की जाती है तो पदार्थ के आयतन में होने वाली कमी और उसके प्रारंबिक आयतन का अनुपात उस पदार्थ का संपीडेता गुणांग केहलाता है द्रवों में दाब्स में 10 से 20 गुना व्रिधी करते हैं तो उनकी आयतन में बहुत ही कम परिवर्दन होता है तो इसलिए हम भी 0 माइनस व्यपी लिखेंगे divided by V0 into P-1 किसके बराबर होगा कप्पा जिसकी संपिटेता गुणांख कहा जाता है इस equation को rearrange हम करते हैं तो हम equation number 2 मिलती है Vp is equal to V0 multiplied 1 minus K P-1 कप्पा संपिटेता गुणांख है जिसका मान हम इस प्रकार लेख सकते हैं V minus 1 upon V del V upon del P at constant temperature यानि इस तेरे ताब पर जब दाब के सापेक्ष आयतन में परिवर्तन होता है तो उसका अनुपात संपिटेता गुणांख कहलाता है इसी प्रकार हम देखेंगे तापिय प्रसार और संकोचन या thermal expansion और contraction क्या होता है गैसों में क्योंकि हमने देखा कि अंतर अन्विक दूरी बहुत जादा होती है और ठोसों में अंतर अन्विक दूरी बहुत कम पाई जाती है तथा द्रवों में अंतर अन्विक दूरी ग्यास के अपेक्षा कम और टोस के अपेक्षा बहुत जादा होती है अतहर जब ताप बढ़ाते हैं तो अन्विक दूरी बढ़ती है और आयतन भी बढ़ता है इस प्रकार जब निश्चित दाप पर द्रव का आयतन हम यह कह सकते हैं कि निश्चित दाप पर द्रव का आयतन ताप का फलन होता है एक निश्चित दाप पर ताप बढ़ाने से द्रव के आयतन में होई व्रिद्धी द्रव का तापिय प्रसार कहलाता है इस तापिय प्रसार को तापिय प्रसार गुनांग के रूप में व्यक्त करते हैं एक मिश्चित दाप पर एक डिगरी ताप बढ़ाने से द्रव के आयतन में होने वाली वृद्धी द्रव के वास्तविक आयतन का नुपात तापिय प्रसार गुनांग कहलाता है 0 degree centigrade तापमान वर्स्थर दाव पर आयतन V0 है तता T degree centigrade तापमान पर आयतन VT है तो परिभाशा की अनुसार हाम इसे लिखेंगे VT-V0 divided by V0 will be equals to alpha T alpha यहां द्रव का तापिय प्रसार गुनांग है अतहा हमें final equation मिलती है VT is equals to V0 multiplied by 1 plus alpha T द्रवों में तापिय प्रसार गुनांग का मान सामने तह धनात्मग होता है यानि कि अगर ताप बढ़ाते हैं तो आयतन भी बढ़ जाता है कुछ द्रवों में तापिय प्रसार गुनांग का मान रणात्मग भी होता है परन्तु यह ताप की बहुत कम range में होता है पर इग्जैम्पल जल में 0 degree centigrade तक तो alpha का मान negative होता है यानि कि जल का आयतन ताप बढ़ाने से गठता है कुछ द्रवों के जो सभी द्रवों के तो तापिय प्रसार गुनांग हैं वो द्रव की प्रकृति पर भी निर्भर करते हैं उश्मा गति की रूप से ताप ये प्रसार गुणांक को हम इस प्रकार से लिख सकते हैं अलफा इस इकोस टू वान अपॉन वी डैल वी अपॉन डैल टी अट कॉंस्टेंट प्रेशर इस तरह दाभ उपर तापमान में परिवर्टन होता है तो उसके सासर आयतन में भी परिवर्टन होता है घैसों में ताप बढ़ाने पर जो प्रसार है वो चाल्ज की नियओं के अनूसार होता है जो की लगबग सभी गैसों में समान होता है यह मान द्रव के तापी प्रसार गुनान के तुलना में बहुत अधिक होता है ठोसों में तापी प्रसार गुनान द्रव की अपेक्षा बहुती कम होता है विश्रन क्या होता है? गैसों का एक मुख्य गुण है कि जितना स्थान गैसों को उपलब्द होता है वो उस पूरे स्थान में गैस के अनू विचरन करने लगते हैं क्योंकि गैस में अंतरानवी दूरी अधिक होती है अतानू के मद्दे खाली स्थान भी अधिक होते हैं गैसों में विसरन के वेग के लिए ग्राम ने विसरन का नियम बनाया था जिसके अनुसार सामान ताप और सामान दाप दी गई गैसों के विसरन का वेग उनके गहनत्व के वर्गमूल के व्युत क्रमानुपाती होता है द्रवों में विसरण होता है परंतों अनु के मद्धे दूरी कम होने से खाली स्थान भी कम होता है इसलिए विसरण भी कम होता है क्योंकि विस्रण के लिए रिक्त स्थान उपलब्द होना जरूरी है ठोसों में खाली स्थान बहुत कम होने के कारण इनमें विस्रण भी अत्यांत कम होता है अता उप्रोक्त गुणों के आधार पर ठोस, द्रव और गया सवस्थाओं की रच्चनात्मक भिनिता है उसे इस पश्रोप से देखा जा सकता है